परमेश्वर के अद्भुत नाम में आप सबका फिर से एक बार स्वागत करती हूँ। Thank you so much आप मेरे साथ पेशेंट फुली जुड़े रहते हैं और मुझे सुनते हैं, आपका धन्यवाद। और पिछले वीडियो मैंने जो मैंने आप लोगों से शेयर किया था कि आत्मा में कैसे परिपक्व बने या फिर आप परिपक्व हैं या नहीं, इसके बारे में बात किए थे। और अंत में मैंने आप लोगों के एक क्वेश्चन आपके दिमाग में छोड़ा था कि आत्मिक दुनिया कैसे काम करता है और कैसे ऑपरेट होते हैं। तो मेरे पर उसमें से मैं आज एक पॉइंट पे आप लोगों से डिस्कस करना चाहती हूँ और ऐसा कहें कि एक पहलू आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। और शेयर करने से पहले मैं चाहती हूँ कि आप ये वीडियो को और लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को, अपने परिवार के मेंबर्स को शेयर करें ताकि वो जानें। तो मैं अभी आप लोगों को जो आज बातें बताने के लिए जा रही हूँ वो इस प्रकार है कि आत्मिक दुनिया काम कैसे करता है। आत्मिक दुनिया काम कैसे करता है, इसको पहले आपको समझने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो एक मनुष्य है, आप और हम हम एक आत्मा के साथ साथ एक शारीरिक व्यक्ति भी हैं। कैसे? जैसे कि अगर आप लोग मुझे सुनते हैं तो आप लोगों को पिछले वीडियो में पता चला होगा कि जो मनुष्य है वो तीन तत्वों से मिलके बना होता है, आत्मा और शरीर, और इन दोनों से जो मिलके बना है वो है प्राण, जिसको हम सोल बोलते हैं। तो मेरे प्रियो, परमेश्वर की ऐसी क्या आवश्यकता पड़ी थी कि मनुष्य को, या यूं कहूं कि आत्मा को शरीर दिया गया। जैसे कि मैंने बताया कि एक राज्य में दो राजा राज्य नहीं कर सकते, कोई एक ही राज्य करेगा। तो परमेश्वर चाहता था कि हम इस पृथ्वी के राजा और राजकुमारी बने। वैसे आपको बता दूं कि आत्मा में जेंडर नहीं होता है, तो आप चाहे मनुष्य शरीर में आप स्त्री हो या पुरुष हो, परमेश्वर को मायने नहीं करता। आप आत्मा में एक किंग हैं, एक राजा हैं। तो परमेश्वर स्वर्ग के, या आप कहूँ कि ऊंचे स्वर्ग में हेवनली फादर जो हमारे किंग हैं, तो परमेश्वर हमको भी king and sorry not queen, king बनाना चाह रहा था, इसीलिए हमको अर्थ में भेजा। और अर्थ जो है एक स्पेशल तरीके से ऑपरेट होता है। तो इस अर्थ में जो रहता है, इस अर्थ के साथ अगर आपको मेल जोल बढ़ाना है या ऑपरेट होना है तो आपके पास बॉडी चाहिए। तो परमेश्वर ने आपको मिट्टी से रचा, आपको बॉडी दिया, उसके अंदर स्पिरिट दी। और जब ये बॉडी और स्पिरिट जब दोनों मिल के बने तो क्या बना? प्राण बना।
तो प्राण, जैसे मैं आप लोगों को हमेशा बताती हूँ कि जो प्राण है वो एक पुत्र के समान है। अगर आत्मा स्ट्रांग है तो प्राण आत्मा की तरफ जाएगा, और अगर आपका शरीर स्ट्रांग है, शरीर कहने का मतलब आपका जो फाइव सेंसेस है, जो मैंने बताया था, आंखें हो गई, कान हो गया, माउथ हो गया, नोज हो गया, टच, आप इस संसार के चीज़ों के बारे में ज़्यादा जानकारी रखते हो तो आपका प्राण किधर जाएगा? शारीरिक चीज़ों पे जाएगा। तो इस तरह से ऑपरेट होता है। तो मेरे प्रियो, आपको बाइबल में से मैं एक उदाहरण देना चाहती हूँ कि कैसे हमको पता चलेगा कि आत्मा जो है, एक आत्मा इस अर्थ पे, इस पृथ्वी पे काम करने के लिए एक मनुष्य के हामी की ज़रूरत होती है, उसके अग्रीमेंट की ज़रूरत होती है। मैं उसका उदाहरण देती हूँ, आप लूका एक का अड़तीस या आप बोलूँगी थर्टी एट पढ़ेंगे। आप अगर उसको पूरा पढ़ना स्टार्ट करेंगे कैसे यीशु मसीह के जन्म की घोषणा हुई थी, तो यहाँ पर आप पढ़ना चाहेंगे तो आपको लूका एक का छब्बीस से लेकर के आगे आपको स्टोरी मिल जाएगा थर्टी एट तक, जहाँ पर मैं लास्ट जो निचोड़ आप लोगों को बताना चाह रही हूँ वो ये है कि जब स्टोरी ऐसा होता है, इसका बैकग्राउंड आपको बताना चाहती हूँ कि स्वर्गदूत जो है, स्वर्गदूत माता मरियम के पास आए और माता मरियम के पास क्यों आए, वो उनको एक शुभ संदेश देने के लिए आए। तो ये परमेश्वर की ओर से था, तो वो परमिशन लेने के लिए आए थे माता मरियम को। क्यों? क्योंकि वो उनको चूज किया हुआ था कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हर एक मनुष्य जो इस पृथ्वी पे पैदा हुआ है, पैदा होने से पहले वो कहाँ था? वो परमेश्वर के माइंड में था, परमेश्वर की सोच में था, एज ए स्पिरिट था, और उसको इस पृथ्वी में भेजने के लिए शरीर की ज़रूरत है, क्योंकि स्पिरिट अपने आप में वर्क नहीं कर सकता इस थर्ड डायमेंशन में। मैं आपको बताऊंगी, थर्ड डायमेंशन के बारे में भी बताऊंगी। अभी फिलहाल जो आप समझने के लिए सुनिए मेरे साथ कि स्वर्गदूत जो है मरियम से शरीर उधारी मांगने आया था टेक्निकली, ठीक है, अपने अंडरस्टैंडिंग में। तो उन्होंने माता मरियम से अग्रीमेंट के लिए पूछने आए थे कि क्या मैं मैं आपको अपने शब्दों में बता रही हूँ कि जो रियल कन्वर्सेशन अगर अगर देखा जाए तो इस तरह से ही हो सकता है कि कि परमेश्वर जो है अपना ओरिजिनल खुद का बेटा इस अर्थ में भेजना चाहता है ताकि लोगों को बचा सके। तो परमेश्वर ने आपको चूज किया है, तो क्या ये आप कर सकते हैं? तो यहाँ पर जो है लूका एक का अड़तीस जहाँ लिखा है, मरियम ने कहा देख मैं प्रभु की दासी हूँ। उन्होंने अग्रीमेंट किया, यस कहा, मुझे तेरे वचन के अनुसार हो। तब स्वर्गदूत उसके पास से चला गया। मेरे प्रियो, हर एक स्पिरिट को ऑपरेट होने के लिए बॉडी चाहिए, चाहे ये पवित्र आत्मा जिसको हम होली स्पिरिट बोलेंगे, चाहे दुष्ट आत्मा। मेरे प्रियो, आपके शरीर में आप जब तक अच्छी चीजें या बुरी चीजें जो अंगीकार करते हैं, ये डिपेंड करता है कि आप किस चीज को अंगीकार करते हैं, क्योंकि पृथ्वी की हर एक चीजें में आत्मा पाई जाती है। आप जो शब्द बोलते हैं वो भी अपने आप में एक आत्मा है। आप जो चीज बोलते हैं वो भी आत्मा है। आप जो चीज अंगीकार करते हैं वो भी आत्मा है। जो आप दूसरों को बोलते हैं, डांटते हैं या ब्लेसिंग देते हैं, जो भी आप अपने शब्द से निकालते हैं वो एक आत्मा है, वो एक स्पिरिट है। तो अगर, अगर वो आपके सामने अभी नहीं प्रकट हुआ, पर याद रखिए शब्द कभी मरता नहीं है। साइंटिस्ट लोगों ने बहुत खोज पड़ताल करने के बाद ये पता लगाया है कि जो शब्द है कभी मरता नहीं है। मैं किसी एक वीडियो में देख रही थी जहाँ पर लिखा हुआ, बताया हुआ था कि जो आप कॉमेडी शोज देखते हैं उसमें जो पीछे अपने आप जो हंसने का आवाज़ इन लोग जो टेप रिकॉर्ड में देते हैं, वो बहुत साल पहले एक थिएटर में कॉमेडी शो चल रहा था, तो वहाँ से वो रिकॉर्ड किया गया था। तो वो आप जो अभी सुन रहे हैं वो एक मरे हुए लोगों का रिकॉर्डिंग है जो हंसने का आप सुनते हैं। तो ये यूनिवर्स जो है, ये शब्द कभी मरता नहीं है। साइंटिस्ट लोगों ने बताया है, लेकिन हमको मालूम है, ये जो बाइबल हमको बताती है कि परमेश्वर ने अपने शब्द के द्वारा इस पृथ्वी को कंट्रोल करके रखा है। सोचो कितना पावरफुल शब्द है। तो आप जो शब्द बोले हैं वो कभी मरेगा नहीं मेरे प्रिय, वो पावरफुल शब्द है। वो आज नहीं तो कल आके आपका पीछा करेगा, पीछा करेगा आपका। तो जो शब्द है वो अपने आप में एक स्पिरिट है। तो यहाँ पर जो स्वर्गदूत है, जो परमेश्वर एक आत्मा है, हमने पढ़ा था यूहन्ना की किताब में, हमने कितनी बार पढ़ा, हमने डिस्कस किया है कि परमेश्वर अपने आप में एक आत्मा है, एक स्पिरिट है। तो बोला कि निश्चय ही उसकी भजन करने वाले लोग आत्मा और सच्चाई से करें। क्यों? क्योंकि परमेश्वर आत्मा है। तो परमेश्वर जो है, यीशु मसीह है, वो ऐसे आपकी इस पृथ्वी पे ऐसे बेयर आइस ऑपरेट नहीं होता, क्योंकि वो आत्मा है। और इस पृथ्वी का रूल बोलता है कि आपको अगर इस पृथ्वी पे ऑपरेट होना है, काम होना है, तो आपके पास एक जीवित शरीर होना चाहिए। इसीलिए स्वर्गदूत माता मरियम को, क्योंकि अगर आप पूरा हिस्ट्री उठा के देखोगे तो परमेश्वर ने कैसे एक एक जीन्स में से हटा हटा के उठा उठा कर, क्योंकि जो भविष्यवाणी हुई थी वो दाऊद के संतान में से होना चाहिए था। तो जो मरियम जो हैं वो दाऊद के संतान में से आते थे। तो उस तरह से उन्होंने, परमेश्वर ने एक्सट्रैक्ट किया मदर मेरी का जीन।
ताकि उसमें से यीशु मसीह पैदा हो, ताकि जो उत्पत्ति की किताब में जो भविष्यवाणी किया गया था कि एक स्त्री के अंदर से जो बीज निकलेगा वो शैतान के सिर को कुचलेगा, वो पूरा हो इसी वजह से। तो उसमें मरियम का अग्रीमेंट होना जरूरी था। और मैं आपको बता दूँ कि उस समय में, मरियम के समय में क्यों माता मरियम को वर्जिन वर्जिन कहा गया है? क्योंकि उस समय में शैतान भांप लिया था कि हर एक जो दाऊद के घराने में से है उन लोगों के जीन्स को मरियम जो कुंवारी थी, कुंवारी लोगों को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रहा था, भ्रष्ट करने की कोशिश कर रहा था। उस समय में एक मदर मेरी ही एक ऐसी थी जो अपने आप को वर्जिन रखी थी, शुद्ध रखी थी, हर प्रकार के जो कुंवारीपन में होने वाले व्यभिचार और अशुद्धता से अपने आप को दूर रखा था। तो उसको परमेश्वर ने चूज करके पूछने आए थे, परमिशन लेने आए थे। जब उन्होंने अपने मुंह से अंगीकार किया कि परमेश्वर मैं तेरी दासी हूँ, तू जैसा चाहता वैसे मेरे साथ हो, जैसे ही उसने अंगीकार किया पवित्र आत्मा उसके अंदर आ गया और पवित्र आत्मा के द्वारा वो क्या हुई, प्रेग्नेंट हुई। तो मेरे प्रियो, कई लोगों को भ्रम है कि मैं क्या क्या मैं यीशु मसीह को तो मैं मानती हूँ, क्या मेरे अंदर पवित्र आत्मा है कि पवित्र आत्मा नहीं है? तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, आपके जस्ट एक बार अंगीकार करने से पवित्र आत्मा तुरंत आपके अंदर आ जाता है, चाहे आपको महसूस हो या महसूस ना हो। वो अलग बात है कि पवित्र आत्मा आपके अंदर ऑपरेट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। पर मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पवित्र आत्मा आपके अंगीकार करने के साथ ही आपके अंदर आ जाता है और वो अपना काम शुरू करता है। कैसे? जब आप वचन पढ़ते हैं तो ये वचन जो है, ये शब्द जो है, क्योंकि आप उत्पत्ति के किताब में आप पढ़ोगे एक का एक में जहाँ पर लिखा हुआ है कि मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ, वहाँ लिखा हुआ है उत्पत्ति एक से एक में आगे पढ़ती हूँ। आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था तथा परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था। मेरे प्रियो, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पवित्र आत्मा जो है गहरे जल के ऊपर मंडराता था और वो अंधेरा था। मेरे प्रियो, अगर आप अंगीकार कर लें तो पवित्र आत्मा आपके अंदर है और तब तक वो अंध आपके अंधकार जीवन में भी पवित्र आत्मा रहेगा, मंडराता रहेगा, तब तक मंडराता रहेगा जब तक आप चुप हैं। आगे देखिए, जब परमेश्वर ने कहा उजियाला हो तो उजियाला हो गया। मेरे प्रियो, ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि आप पवित्र आत्मा पा करके भी आपके अंदर कुछ नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि पवित्र आत्मा को काम करने के लिए परमेश्वर का शब्द चाहिए। क्योंकि यहां आप पढ़ोगे तीसरा में, उत्पत्ति एक के तीसरे में लिखा है, जब परमेश्वर ने कहा उजियाला हो उजियाला हो, कमांड किया तो क्या हो गया? उजियाला होगा। किसकी मदद से? पवित्र आत्मा की मदद से। तो आपके अंदर जो पवित्र आत्मा है वो ऐसे ऑपरेट नहीं होगा खुद ही से, आपको बोलना पड़ेगा, परमेश्वर के वचन में से बोलना पड़ेगा। और आप जो बोल रहे हैं परमेश्वर के वचन पे आपको पूरा भरोसा है, यस, फेथ है, यस, पर फिर भी क्यों नहीं हो रहा? क्यों? क्योंकि आपको अपने द्वारा बोले हुए शब्द पे विश्वास नहीं है। जब आप अपने बोले हुए शब्द पे विश्वास नहीं करेंगे तो वो चीज नहीं होंगी। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो बोल रहे हो उस पे भी विश्वास करो। क्यों? क्योंकि आपके अंदर पवित्र आत्मा आपने जो अंगीकार कर लिया वो कहीं गया नहीं, अभी भी अंदर ही है। जैसे यहाँ पर पृथ्वी जो बेडौल और सुनसान पड़ी थी उसके ऊपर क्या कर रहा था? वो मंडरा रहा था। तो इस वीडियो के द्वारा मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आत्मा जो है इस पृथ्वी पे ऑपरेट जीवित मनुष्यों के द्वारा होता है। तो मैं प्रियो आपको ये भी बता देना चाह रही हूं कि जैसे परमेश्वर आत्मा है, स्वर्गदूत आत्मा है, तो शैतान भी क्या है? आत्मा। क्यों? क्योंकि शैतान भी पहले क्या हुआ करता था? एक अभिषिक्त करूब था, एक स्वर्गदूत का फॉर्म था, वो सेकंड क्लास एंजल था, तो वो भी आत्मा है। तो अगर आप गलत चीजों को अंगीकार कर रहे हैं ना, तो वो भी उसी ही तरीके से करेगा। क्यों? क्योंकि शैतान जो है हमेशा यीशु मसीह को कॉपी किया हुआ है। आप हमेशा देखना, कॉपी किया हुआ है। वो चीजों को क्रिएट नहीं कर सकता, कॉपी कर सकता है, पर परमेश्वर क्रिएट कर सकता है। सो, आप जब कभी गलत शब्द बोलते हैं या अंगीकार करते हैं तो वो भी एंटर होता है। इसीलिए आपको समझ करके, देख करके आपको अंगीकार करना पड़ेगा। तो पहला पॉइंट आपको जानना ये है कि आत्मा जो है आपके अंगीकार करने से आपके बॉडी में आ जाता है, आपके अंदर आ जाता है। आप जैसे कि ये जो हैंड ग्लव्स है हमारे हाथ के साइज के अनुसार बना होता है, वैसे ही पवित्र आत्मा आपकी बॉडी साइज में फिट हो जाता है। और शैतान भी इसी तरह से इसकी कॉपी करता है। और रही बात, मैं आपको थोड़ा सा एक और पॉइंट बता देना चाह रही हूं कि शैतान पाप नहीं करवाता, आप पाप करते हैं। शैतान सिर्फ आपको ऑप्शंस देता है, ऑप्शंस, ऑप्शन। क्यों? क्योंकि शैतान ऐसे एंटर नहीं होगा आपके अंदर। आप जब तक नहीं अंगीकार करोगे एंटर कैसे होगा? नहीं होगा।
आप चूज करते हैं, आप सेलेक्ट करते हैं। और आप जैसे कैसे शैतान को, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि शैतान जो है पावरफुल नहीं है पर एक्सपीरियंस्ड है। क्यों? क्योंकि आप और हम जब पैदा नहीं हुए थे तब से दुष्ट आत्मा है, शैतान तब से है। तो शैतान जो है हमारी ह्यूमन एक्सप्रेशन को, हमारे उठने बैठने को ध्यान से स्टडी करता है, रिसर्च करता है कि अगर ऐसा दिखे, दिखाऊंगा उसको तो वो ऐसा रिएक्ट करेगी, या ऐसे दिखाऊंगा तो ऐसे रिएक्ट करेगी। तो मेरे प्रियो, जो पहला पॉइंट और इस वीडियो का जो प्रोफाउंड बात मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि आत्मा आपके अंगीकार करने से एंटर होता है, चाहे अच्छा या परमेश्वर की आत्मा। समझ गए? और परमेश्वर की आत्मा तभी ऑपरेट होगी जब उसको आप शब्द दोगे। और शब्द कहाँ से? परमेश्वर के वचन में से। और जो परमेश्वर का वचन आप बोल रहे हो, आप मेक श्योर करो कि आप उस पे पूरा पूरा फेथ रखते हैं कि नहीं। अगले वीडियो में आप लोगों को इसके नेक्स्ट स्टेप के बारे में बताऊंगी। तब तक आप मेरे साथ बने रहिए। Thank you. Subscribe बिल्कुल करिए और अपने फ्रेंड्स लोगों को भी बताइए। तो आप मेरे साथ इसी तरह बने रहिए छोटे छोटे टिप के साथ। Praise the Lord.